नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। बहुत बहुत स्वागत है आपका Saat Ki Baat में। भारत में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर जताई गई आशंका के बीच uttar pradesh के कुछ जिलों में एक रहस्यमय बुखार तेजी से फैल रहा है। बीते एक हफ्ते में इस बुखार की वजह से 40 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और दिन पर दिन ये आंकड़ा अब बढ़ता ही जा रहा है, जिसमें बच्चों की संख्या ज्यादा है। इस वायरल बुखार की पहचान स्क्रब टाइफस के रूप में की गई है। खास तौर से uttar pradesh के फिरोजाबाद, आगरा, मैनपुरी, एटा और कासगंज में स्क्रब टाइफस फैलने की खबरें सामने आ रही हैं। इस संक्रमण के फैलने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ प्रभावित क्षेत्र का दौरा भी कर रहे हैं। सीएम योगी ने कहा कि लखनऊ के किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के विशेषज्ञों की एक टीम इसकी जांच करेगी। ये टीम विशेष रूप से स्क्रब टाइफस के कारण हुई बच्चों की मौत और प्रकोप के कारण का पता लगाएगी। स्क्रब टाइफस के प्रकोप के बाद uttar pradesh सरकार ने फिरोजाबाद के मुख्य चिकित्सा अधिकारी का तबादला भी कर दिया है। इसके साथ ही स्थिति का जायजा लेने के लिए आईसीएमआर की टीमों को भी बुलाया गया था। इस इलाके में स्क्रब टाइफस के प्रसार के चिंताजनक हालात पैदा हो गए हैं। वहीं जमीनी हकीकत जानने के लिए लखनऊ के 15 डॉक्टरों की एक और टीम ने प्रभावित इलाकों का दौरा किया। लेकिन देखिए, चिंता की बात यह है कि इस बुखार का बच्चों पर ही ज्यादा असर देखा जा रहा है। तो ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि क्या कोरोना की तीसरी लहर की शुरुआत हो गई है क्या? लेकिन इन सब के बीच एक और चिंता और ज्यादा बढ़ने लगी है और होनी भी चाहिए, वो है बच्चों की। दरअसल 1 सितंबर से यूपी में प्राइमरी स्कूल भी खुल गए हैं। ऐसे में बच्चों का स्कूल जाना भी एक चिंता का विषय बन गया है। स्क्रब टाइफस की एक फिर से उभरता हुआ संक्रमण है जो पहले भारत और अन्य दक्षिण एशियाई देशों में रिपोर्ट किया गया था। ये एक वेक्टर बॉर्न बीमारी है और इसकी शुरुआत बुखार और शरीर पर चकत्ते पड़ने से होती है और आगे चलकर ये शरीर के नर्व्स सिस्टम, दिल, गुर्दे और पाचन प्रणाली को भी प्रभावित करता है। इस बुखार की वजह से निमोनिया, मेनिंगो और ऑर्गन फेलियर और इंटरनल ब्लीडिंग के साथ ही इस बीमारी में एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम का खतरा भी बना रहता है। US National Library of Medicine के अनुसार ग्रामीण और शहरी इलाकों में पाई जाने वाली झाड़ियों और छोटे पौधों में ये वेक्टर पाया जाता है, जिसकी वजह से इस बीमारी का नाम स्क्रब पड़ा है। वहीं टाइफस एक ग्रीक शब्द है जिसका मतलब बेहोशी के साथ बुखार या धूम्रपान होता है। दुनिया भर में 100 करोड़ से ज्यादा लोगों पर स्क्रब टाइफस का खतरा है और हर साल करीब 10 लाख मामले सामने आते हैं। वहीं देखिए, एक तरफ कोरोना के संक्रमण कम होते ही देश भर के राज्यों में स्कूल फिर से खोल दिए गए हैं। वहीं uttar pradesh के फिरोजाबाद जनपद में डेंगू और बाकी अन्य बुखार के बढ़ते प्रकोप के दृष्टिगत यहां के जिलाधिकारी ने कक्षा 8 तक के सभी विद्यालय 6 सितंबर तक के लिए बंद करने के आदेश दिए हैं। उन्होंने सभी विद्यालय संचालकों को आदेश दिया है और कहा है कि इसका कड़ाई से अनुपालन करने भी चाहिए और कराने का आदेश भी दिया है। लेकिन देखिए, इस तरह से बार बार स्कूल को बंद किया जाना कहीं ना कहीं बच्चों के भविष्य पर भी असर काफी ज्यादा देखा जा सकता है। कभी कोरोना के चलते बच्चों को घरों में पढ़ाई करनी पड़ती है तो कभी कुछ और वजह, कभी कुछ वजह, आखिर सब कुछ बच्चों को ही भुगतना पड़ता है। हालांकि फिरोजाबाद जनपद में डेंगू और वायरस से ग्रसित बच्चों की संख्या सैकड़ों में हो गई है। मेडिकल कॉलेज की प्रधानाचार्य डॉक्टर संगीता अनेजा ने बताया है कि मेडिकल कॉलेज के बच्चा वार्ड में 186 बच्चे एडमिट हैं। सरकारी और निजी हॉस्पिटल फुल हो चुके हैं। ऐसे में uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी मेडिकल कॉलेज के बच्चा वार्ड और सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र सुदामा नगर का दौरा किया था और पाया गया कि सर्वाधिक बच्चे ही वायरल बुखार से ग्रसित हैं। इसको लेकर अब जिला प्रशासन ने सख्ती दिखाई है और जिला अधिकारी ने आदेश पारित कर दिए हैं कि 6 सितंबर तक कोई भी जूनियर स्कूल नहीं खोला जा सकेगा। वहीं जिला अधिकारी चंद्र विजय सिंह ने सोमवार को पत्र जारी कर निर्देशित किया कि फिरोजाबाद में डेंगू के वायरल बुखार के लगातार रोगी के मामलों को ध्यान में रखते हुए जिले के सभी कक्षा 8 तक के सभी प्रकार की मान्यता वाले और सरकारी विद्यालय 31 अगस्त से 6 सितंबर तक के लिए बंद करने के निर्देश दिए हैं। ऐसे में जिलाधिकारी चंद्र विजय सिंह ने कहा कि निर्देशों का अनुपालन न करने वाले विद्यालय संचालकों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। वहीं uttar pradesh के बाकी जिलों में बुधवार को बता दें कि 1 सितंबर से क्लास 1 से 5वीं तक के स्कूल खोल दिए गए हैं। ऐसे में अब ये सबसे बड़ा चिंता का विषय है कि किस तरह से बच्चों को इस वायरल फीवर से बचाया जाएगा।
कोरोना के बाद लखनऊ में वायरल फीवर बहुत तेजी से फैल रहा है और ऐसे में स्कूल भी खुल चुके हैं। बच्चे स्कूल में कितने आ रहे हैं, हमारे साथ कुछ टीचर्स जुड़े हुए हैं, इनसे पूछते हैं कि बच्चे यहाँ पे स्कूल में कितने आज आए हुए हैं। सबसे पहले मैम मैं ये जानना चाहूंगी, वायरल फीवर भी चल रहा है, कोरोना के बाद बच्चों की जो अटेंडेंस है वो काफ़ी है या कम हो रही है?
दिन प्रतिदिन अटेंडेंस तो बढ़ती जा रही है और बच्चे आ रहे हैं और जो बच्चे नहीं आ रहे हैं वो भी अब आना शुरू कर दिए हैं। पढ़ाई के प्रति जागरूक हो गए हैं, लेकिन अब हम लोग को भी जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है। हम और सेफ्टी के साथ बच्चों को बुला रहे हैं और बच्चों को गाइडलाइन जो दी गई है उसके बारे में रोज़ हर समय हर टीचर बता रही है।
अच्छा, बच्चे जो हैं वो आ रहे हैं, माता पिता जो है वो लिखित तौर पे उन्होंने कुछ लेटर दिया है, या ऐसे में कोई बच्चे को फीवर आ जाता है तो स्कूलों में क्या व्यवस्था की गई है?
ऐसा है कि बच्चों से सहमति पत्र उनके गार्जियन से लिया गया है और बच्चों को अगर फीवर आ रहा है तो पहले तो उनको सूचना देना है, घर से ही सूचना देना है कि मैडम हमको जो है फीवर आ रहा है या मैं स्कूल नहीं आ पाऊंगी, तो उनको स्कूल आने से मना किया जा रहा है। इन केस स्कूल में तबीयत खराब हुई है तो हमारे यहाँ मेडिकल रूम भी है, तो उस रूम में सारी फैसिलिटी दी गई है, वहाँ बच्चों को आराम दिया जाता है, अलग लिटा दिया जाता है, फिर गार्जियन आते हैं उनको घर जाने के लिए कहा जाता है, आराम करने के लिए कहा जाता है।
क्या कोई डॉक्टर की टीम भी आपने सोच रखा है कि यहाँ पे ऐसा बनाया जाए कि बच्चे अगर अचानक से बीमार होते हैं?
हाँ, नरई में है स्वास्थ्य केंद्र वगैरह से संपर्क हम लोग किए हैं, हेल्पलाइन नंबर भी वहाँ लिखे हुए हैं अपने स्कूल पर, अगर ज़रूरत पड़ती है तो हम लोग बुलाते हैं। और हमारे स्कूल के एक मेंबर हैं, वो भी डॉक्टर हैं, तो उनका भी फ़ोन नंबर हम रखे हुए हैं, जब भी ऐसी ज़रूरत होगी उनको तुरंत कॉल कर दिया जाएगा।
अच्छा, गार्जियन का क्या कहना होता है कि बच्चे हमारे यहाँ पे स्कूल आ रहे हैं, सेफ है, यानी कि जिम्मेदारियां काफ़ी बढ़ गई हैं आप लोगों की?
हाँ, हमारे यहाँ चूँकि हमारे यहाँ गार्जियन काफ़ी सपोर्टिंग है और वो कह रहे हैं कि इस स्कूल में बच्चे सेफ हैं, क्योंकि वो आते हैं देखते हैं हर जगह हमने व्यवस्था अच्छी की हुई है, तो इसलिए वो निश्चित जो है रहते हैं अपने बच्चों से कि हमारे बच्चे सेफ हैं स्कूल में।
मैम आप बताइए, आप क्लासरूम में बैठती हैं, बच्चों के साथ बैठती हैं, बच्चों की जो उपस्थिति है कितनी रहती है?
बच्चों की स्थिति, जैसे मैं इंटर की क्लास टीचर हूँ, उसमें 18 बच्चा है, तो 5 7 11 5 7 11 ऐसे ही आते हैं। लेकिन जिस तरह से संचारी रोग लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है, उसको देखते हुए थोड़े हम लोगों को प्रॉब्लम तो हो रही है, परेशानी कि अचानक ही, क्योंकि जिस तरह से डेंगू मच्छर होता है वो नीचे ज़मीनी पे रहता है, ऊपर तो उड़ नहीं पाता। अचानक बच्चे, जैसे हमारे यहाँ स्कर्ट ब्लाउज है या वो है, कभी कुछ हो जाए एकदम से हादसा, तो हम लोगों के लिए परेशानी का तो कारण है।
तो जिम्मेदारी बढ़ गई है, यानी कि कोरोना के टाइम में स्कूल भी खुल गया, फिर उसके बाद ऐसे ही वायरल फीवर चल रही है।
जी जी, जिम्मेदारी तो हमारी बढ़ गई है, क्योंकि हर तरफ से बच्चों को देखना पड़ रहा है। कोई हमारे यहाँ थर्माकोल की व्यवस्था देखते हैं कि ऐसा तो नहीं बुखार है, अगर बुखार है उसको या उसका टेम्परेचर बिल्कुल कम है, लो है, तो उस हिसाब से बच्चों को पेरेंट्स को सूचना दी जाती है, उसको गेट से ही वापस कर दिया जाता है।
अच्छा, जैसे बच्चे स्कूल में आते हैं, पढ़ाई के दौरान अगर किसी की तबीयत खराब होती है तो ऐसे में क्या आप लोगों का क्या फर्स्ट रिएक्शन क्या रहता है?
फर्स्ट रिएक्शन मेरा तो ये हुआ कि वास्तव में एक बच्चे की तबीयत खराब हुई परसों, उसको उल्टियाँ आई, तो सबसे पहले हमने एड्रेस देखा, उसके पेरेंट्स को सूचना दी और अपनी आया के साथ उस बच्चे को घर भिजवा दिया।
जी बिल्कुल, जैसे टीचर जी का तो यही कहना है कि स्कूल खुल चुके हैं और जिम्मेदारियां हैं काफ़ी बढ़ चुकी हैं और ऐसे में जो बच्चों की पढ़ाई होती है वो बहुत ज़रूरी होती है। हमारे साथ कुछ बच्चे भी हैं, इनसे बात कर लेते हैं कि यहाँ पे जो स्कूल जब आते हैं तो उनको क्या सामना करना पड़ा है, अगर तबीयत ठीक भी है तो आ रहे हैं या पढ़ाई में उनको इंटरेस्ट है या नहीं है। बेटा आप बताओ सबसे पहले कि आप स्कूल आ रहे हैं, मज़ा आ रहा है पढ़ने में, अच्छा लगता है?
Yes ma'am. हाँ।
और सब्जेक्ट क्या पसंद है आपको?
Ma'am science.
Science. Corona fever चल रहा है अभी, आपको पता है वायरल फीवर चल रहा है, तो घबराहट होती है स्कूल आने में कि मन लगता है स्कूल में आने में?
मैम मन लगता है स्कूल में आने में।
लगता है। आप बताओ मुझे, क्या नाम है?
मरियम अफीफा।
आप बताओ मुझे कि सबसे अच्छा यहाँ पे क्या लगता है, स्कूल आके घर बैठना अच्छा लगता है कि अभी यहाँ आना?
स्कूल आना, स्कूल आके पढ़ना।
अच्छा, वायरल फीवर भी चल रहा है, आप लोग सतर्क हो बिल्कुल?
जी बिल्कुल।
स्कूल आएंगे, कोरोना का भी टाइम चल रहा है, फीवर भी चल रहा है, वायरल फीवर भी चल रहा है, आप लोग बिल्कुल सतर्क होके आते हो?
यस मैम, हम लोग प्योर सिक्योरिटी के साथ हैं, सैनिटाइज़र, मास्क सब। हमारे स्कूल में भी हमारी हर एक टीचर हम लोग का सैनिटाइज़र है, मास्क है, ये सब चेकिंग सब होती है। और एंट्री पे ही सबसे पहले हम लोग का टेम्परेचर चेक होता है। एंट्री पे सब सारे सब रहते हैं, हम लोग की सेफ्टी के लिए सब कुछ होता है।
यानी कि बच्चों का भी यही कहना है कि स्कूल आ रहे हैं और उनको काफी मजा आ रहा है, क्योंकि ऑनलाइन जो पढ़ाई होती थी उसमें उतनी उनकी रुचि नहीं होती थी। लखनऊ से कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ रूबी सिद्दीकी, News World India.
हरदोई में पिछले एक सप्ताह से वायरल फीवर के प्रकोप से मरीजों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। वहीं बेड की दवा सामग्री आज चीजों का अभाव हो रहा है, लेकिन जिम्मेदारों के सामने शायद ये परेशानी नहीं आ पा रही, जिसकी वजह से जिला अस्पताल में मरीजों को अतिरिक्त खर्च करके सामग्री खरीदनी पड़ रही है। और यही नहीं, कर्मचारियों का इतना अभाव है कि महिलाओं तक को मरीज को लाने ले जाने के लिए स्ट्रेचर खुद ही खींचना पड़ रहा है। तस्वीरें हैं ये बिलग्राम कोतवाली क्षेत्र के सुधा श्रीवास्तव के परिजन की। उनके परिवार का एक युवक घायल हो गया था, जिसको लेकर जिला अस्पताल पहुंचा गया था, तो यहां समस्याओं से दो चार होना पड़ गया और बताया गया कि उनके मरीज को सड़क हादसे में चोट लग गई थी। ओटी में जब मेडिकल स्टोर से पट्टी खरीद कर ले जाई गई और उसके बाद पट्टी हुई, फिर खुद ही महिला को स्ट्रेचर खींचना पड़ा। ये तस्वीर आप देख सकते हैं किस तरह से महिला के साथ एक बच्चा भी है, यानी कि अस्पताल में कितनी अव्यवस्था है ये आप तस्वीरों से ही देख सकते हैं और बच्चा भी स्ट्रेचर को खींचता हुआ नजर आ रहा है।
के साथ क्या हुआ है और कहाँ से आप जो है इसको ले आ रही हैं?
वहाँ से लेके आए हैं, उधर रोड के पास है, उसमें से अस्पताल से लेके आए, वहाँ से पट्टी करवा के ले जा रहे हैं।
और ये पट्टी वगैरह जो आपने खरीदी है या यहीं अस्पताल से मिली है?
हम खरीद के मंगवाई है, हमने पट्टी लिख के दिया था और वो मेडिकल से मंगाई है।
क्या नाम है और कहाँ की आप रहने वाली हैं?
हमारा नाम सुधा श्रीवास्तव है और बिलग्राम के रहने वाले हैं।
चलिए हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ मोहम्मद आसिफ हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मोहम्मद, जिस तरह से ये अस्पताल की बदहाली की तस्वीर सामने आई है, क्या अस्पताल में स्टाफ मौजूद नहीं है जो आम लोगों को खुद ही स्ट्रेचर खींचना पड़ रहा है?
जी, आपको बता दें, ये हरदोई में पिछले एक सप्ताह से वायरल फीवर के प्रकोप से मरीजों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती नजर आ रही है।
जी
वहीं बेड, दवा सामग्री आदि चीजों का अभाव लगातार चल रहा है, लेकिन जिम्मेदार के सामने शायद परेशानी नहीं आ पा रही है, जिसकी वजह से जिला अस्पताल में मरीज अतिरिक्त खर्च करने के सामग्री खरीदने पड़ी रही है। यही नहीं, कर्मचारियों का इतना अभाव है कि महिलाओं तक को मरीज को लाने ले जाने के लिए स्ट्रेचर खींचना पड़ रहा है, जो कि आप तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं।
जी बिल्कुल आसिफ, और देखिए कहीं ना कहीं एक तरफ तो सरकार ये वादे करती है कि स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर हैं, अच्छी हैं और पूरे यूपी में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं दी जा रही हैं। अब देखिए अगर वायरल फीवर की भी बात कर ली जाए तो खुद मुख्यमंत्री ग्राउंड जीरो पर जाकर इलाकों का जायजा ले रहे हैं, तो क्या ये तस्वीर वहां तक पहुंचाई नहीं जाती या क्या शासन के सामने तस्वीर नहीं रखी जाती?
देखिए, आपने इससे पहले भी देखा होगा फिरोजाबाद में वायरल फीवर से कितनी मौतें हुई हैं। उसके बाद अन्य जिलों में भी वायरल फीवर से काफी मौतें हुई हैं, मगर शासन प्रशासन अभी भी इस और कोई ध्यान नहीं दे रहा है।
जी बिल्कुल। और आसिफ, मैं ये जानना चाहूंगी, क्या अभी इस पूरे मामले पर कार्रवाई की गई है, क्या इसका संज्ञान लिया गया है ताकि कोई आगे आने वाले मरीज को इस तरह की दिक्कत ना हो, इस चीज का ध्यान क्या रखा गया है?
नहीं, अभी तक तो अस्पताल प्रशासन की तरफ से इस और कोई ध्यान नहीं दिया गया है और ना ही इस पे कोई अभी कार्रवाई की गई है।
क्या महिला की तरफ से भी कोई शिकायत नहीं की गई इसके बारे में?
नहीं, महिला की तरफ से अभी कोई शिकायत नहीं की गई। वो मरीज लेकर आई थी और वो शायद अपने घर भी चली गई है।
बिल्कुल आसिफ, ये भी जानना चाहूंगी कि अस्पताल में क्या स्टाफ मौजूद नहीं है या स्टाफ इतनी पर्याप्त संख्या में नहीं है कि जो लोगों को वो सुविधा दे सके?
हालांकि स्टाफ तो काफी है, लेकिन फिर भी जो है सीएमओ का कहना है कि स्टाफ की कमी है फिलहाल अभी।
चलिए आसिफ, आपको बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो अस्पताल की बदहाली की ये तस्वीर आप साफ तौर पर देख सकते हैं, जहां पर शासन प्रशासन की तरफ से बड़े बड़े दावे और वादे तो किए जाते हैं कि बेहतर स्वास्थ्य सुविधा दी जाएगी, लेकिन तस्वीर जिस तरह से सामने आ रही है उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि हालत यूपी में अस्पतालों की क्या हो चुकी है। और ये हालत यूपी में तब है जब वायरल फीवर अपने चरम पर है और ऐसे में लगातार मामले बढ़ रहे हैं, बच्चे जो हैं सबसे ज्यादा इसकी चपेट में आ रहे हैं। उसके बाद इस तरह की अस्पतालों की बदहाली की तस्वीर सामने आ रही है। दिल्ली में कई दिनों से लगातार हो रही बारिश ने खोल कर पोल रख दी है व्यवस्था की। सड़क पर 7-7 फुट चौड़े गड्ढे हो गए हैं और बारिश लोगों के लिए कहते हैं कि राहत लेके आती है, लेकिन दिल्ली वालों के लिए बारिश हर बार परेशानी ही लेकर आती है। ज्यादा बारिश हो तो जलभराव की समस्या और गड्ढों की समस्या दिल्ली में अब आम दिखाई पड़ती है। 2 दिन दिल्ली में जमकर बारिश क्या हुई, प्रशासन और सरकार के तमाम दावों की पोल खुल गई।
इसका सीधा उदाहरण दिल्ली की वो सड़कें हैं जिनकी हालत खस्ता तो पहले से ही थी, लेकिन बारिश के बाद जैसे इनकी शामत ही आ गई हो। 30 हजारी कोर्ट से आजाद मार्केट और फिल्मिस्तान की ओर से जाने वाले मुख्य सड़क पर बने बड़े बड़े गड्ढे इसी बदहाली की ओर इशारा कर रहे हैं। सड़क के ज्यादातर हिस्से में 2-2 फीट के गड्ढे हो गए हैं और कुछ जगहों पर दरारें भी आ गई हैं। ऐसे में इस रास्ते से वाहनों का गुजरना किसी चुनौती से कम नहीं है। वहीं पैदल चलने वालों के लिए भी ये रास्ता मुश्किलों से भरा है, क्योंकि अभी तक सड़कों के किनारे पानी जमा हुआ है, जिस वजह से स्थानीय लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसा ही कुछ आलम आश्रम चौक का भी है। सरिता विहार से आश्रम की तरफ आने वाली रोड पर भी पानी भरा हुआ है और सड़कों पर 7-7 फीट चौड़े गड्ढे हो गए हैं, जिसकी वजह से सुबह और शाम के वक्त लोगों को तकरीबन 1 से 1.5 घंटा जाम से जूझना पड़ता है। इसके अलावा पूर्वी दिल्ली के प्रीत विहार से लेकर लक्ष्मी नगर की ओर जाने वाली सड़क पर भी बड़े फुटपाथ की भी बारिश से हालत खस्ता कर दी है। यहाँ पर बना फुटपाथ अब खुले नालों में तब्दील हो चुका है और ऐसे में बारिश का पानी नालों से ओवरफ्लो होकर सड़कों पर आ चुका है। न सड़क नजर आ रही है और न ही फुटपाथ। इलाके के विधायक अभय वर्मा की माने तो दिल्ली सरकार ने इस काम को रोक के रखा है। उपराज्यपाल को भी इसकी शिकायत दी गई है और जल्द ही इस पर काम जो है वो पूरा किए जाने की जरूरत है। ऐसे में एशिया के सबसे बड़े बाजार सदर बाजार का भी ऐसा ही हाल देखने को मिल रहा है। सड़कें पूरी तरह से पानी से भरी हैं, जिसकी वजह से लोगों को काफी ज्यादा दिक्कतें हो रही हैं। तमाम कारोबारी अभी सरकार की लापरवाही से खासा नाराज नजर आ रहे हैं। एसोसिएशन के अध्यक्ष राकेश यादव बताते हैं कि हर साल सदर बाजार में पानी की समस्या होती है, लेकिन अधिकारियों द्वारा कोई सुध नहीं ली जाती और उसका खामियाजा व्यापारियों को भुगतना पड़ता है।
यहाँ पे इतना गहरा गड्ढा पानी की वजह से दिख रहा नहीं है और पूरी बाइक अंदर चली गई और गिर गई।
इधर देखो। हाँ।
और वहाँ कुंडली में तो 3 दिन से जाम लगा है, जब से बारिश हुई तब।
तो आपका क्या बाइक अंदर गिर गया?
हाँ जी। हाँ, टायर फंस गया और पेटी ले जा रहे थे वो भी गिर गई।
सरकार तो बोल रही है कि अच्छे रोड बना रखे, पेरिस बना दिया है।
ऐसे रोड बने कि एक ही बारिश में सड़कें धुल जाती है पूरी, गड्ढे हो जाते हैं बहुत ही बड़े।
हाँ। केजरीवाल जी बोलते हैं कि पेरिस में रह रहे हैं आप,
ऐसा कुछ नहीं है,
हैं? खुश हैं आप सरकार से?
नहीं बिल्कुल भी कुछ नहीं।
यह सर ये गड्ढा हुआ था, इसमें मोटरसाइकिल जाने से ये गिर गई अपने आप।
हाँ, रोड खराब पड़े पूरे,
काफ़ी गहरे गड्ढे हुए हैं, कुछ नहीं हो रहा, सारे रोड खराब पड़े हुए हैं सर, निकलना मुश्किल है हम लोगों को।
हाँ हाँ जी, तो काफी गाड़ियाँ ऐसे फंसती होगी।
ऐसे फंसती हैं, किसी का कुछ टूटता है, किसी का कुछ टूटता है। यहाँ पर
तो सरकार तो बोल रही है कि काफी अच्छे रोड है।
रोड तो कुछ नहीं अच्छे हैं, तो खाली कहने की बात है सर, कुछ नहीं अच्छे हैं।
हाँ,
अभी आप अंदर जाके देखो नरेला के अंदर इतना बुरा हाल है कि आपको निकलना मुश्किल है वहाँ पर।
मुजफ्फरनगर में 5 सितंबर को किसान महापंचायत होने वाली है और इसे देखते हुए पुलिस प्रशासन हाई अलर्ट पर है। मुजफ्फरनगर और आसपास के जिलों में भारी सुरक्षा तैनात की गई है। शासन से मुजफ्फरनगर और उसके आसपास के जिलों में आईपीएस भी भेजे गए हैं। एडीजी राजीव सबरवाल और आईजी प्रवीण कुमार पूरी व्यवस्था की निगरानी कर रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक मुजफ्फरनगर में रह चुके अफसरों को भी बुलाया गया है। वहीं सहारनपुर, शामली और बागपत में विशेष आईपीएस तैनात कर दिए गए हैं। आकाश कुल्हारी, अनुराग वत्स, कुंवर अनुपम, नरेंद्र कुमार सिंह, सिद्धार्थ शंकर मीना जैसे अफसरों की तैनाती की गई है। वहीं अपर पुलिस उपायुक्त ट्रैफिक रईस अख्तर भी पंचायत के दौरान मुजफ्फरनगर में मौजूद रहेंगे। इसके अलावा एसपी संजीव वाजपेयी, एसपी शिवराम यादव की तैनाती की गई है। साथ ही सीओ चमन चावड़ा, अरुण कुमार, पीपी सिंह भी तैनात किए गए हैं। वहीं मुजफ्फरनगर में कोई अप्रिय घटना न हो, इसके लिए कई जिलों की पुलिस बुलाई गई है। वहीं किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा है कि महापंचायत में शामिल होने वाले किसानों की संख्या बता पाना मुश्किल है, लेकिन मैं लोगों से वादा करता हूं कि ये संख्या बहुत बड़ी होगी। उन्होंने कहा कि किसानों को महापंचायत जाने से कोई नहीं रोक सकता, ये सरकारी कार्यक्रम नहीं है। अगर वो रोकेंगे तो हम तोड़ कर जाएंगे। टिकैत ने बताया कि वॉलंटियर्स को जिम्मेदारी दी गई है। उन्होंने बताया कि इमरजेंसी नंबर शेयर किया गया है। इसके अलावा किसान कल से ही वहां पर पहुंचना शुरू हो गए थे। ऐसे में उनके लिए सभी व्यवस्थाएं की गई हैं। उन्होंने बताया कि किसान आंदोलन वाली जगहों से भी किसान जाएंगे, लेकिन ज्यादातर किसान गांव से वहां पर पहुंचेंगे। ऐसे में उन्होंने कहा कि ये देखना होगा कि कौन-कौन महापंचायत वाली जगह पर पहुंच पाता है। टिकैत ने बताया कि 14 से 12 स्क्रीन लगाई जाएंगी ताकि जो लोग महापंचायत वाली जगह पर भीड़ के चलते न पहुंच पाए वो सभी सुन पाएं और देख पाएं। साथ ही भीड़ को समायोजित करने के लिए 4-5 ग्राउंड्स की भी व्यवस्था की गई है। टिकैत ने कहा कि महापंचायत का चुनाव से कोई लेना देना नहीं है, चुनाव 6 महीने बाद है। ऐसे में uttar pradesh में किसानों को परेशानी हो रही है। पिछले 5 साल से राज्य में गन्ने के दाम नहीं बढ़े हैं, लेकिन बिजली के दाम बढ़ रहे हैं। वहीं केंद्र सरकार ने गन्ने के दाम में 5 रुपए प्रति किलो की बढ़ोतरी की है। क्या आप किसानों का अपमान कर रहे हैं? वहीं टिकैत ने कहा कि ये मिशन यूपी है और मिशन भारत हम uttar pradesh में 18 महापंचायत करेंगे।
ऐसे में दिल्ली बॉर्डर से किसान मुजफ्फरनगर के लिए छोटी छोटी टुकड़ियों में निकलेंगे और किसानों का दल एक साथ नहीं जाएगा। टिकरी और गाजीपुर बॉर्डर से किसान बसों के द्वारा शिफ्टों में वहां पर पहुंचेंगे। 2 बसें रात को रवाना होंगी तो 2 बसें 11 बजे के करीब और 2 बसें शाम को जाएंगी। हर प्रदर्शन स्थल से 400-500 से ज्यादा किसान नहीं जाएंगे। करीब 500 बसें किराए पर की गई है और इनमें से कई के 12 बजे तक पहुंचने की उम्मीद है। साथ ही सभी बसें मुजफ्फरनगर से थोड़ा पहले रोकी जाएंगी। वहीं पंजाब से भी 2000 किसानों के पहुंचने की उम्मीद है। ये किसान अमृतसर, जालंधर और लुधियाना से ट्रेनों के जरिए पहुंचेंगे। वहीं इस महापंचायत को ठीक ढंग से करने के लिए 5000 वॉलंटियर भी बनाए गए हैं। इस किसान महापंचायत की जिम्मेदारी भारतीय किसान यूनियन को सौंपी गई है। ये भी बता दें कि ये महापंचायत किसान आंदोलन का भविष्य तय करने वाली है। यही वजह है कि किसान संगठन के लोग गांव-गांव जाकर पंचायत का लोगों से महापंचायत में आने की अपील कर रहे हैं। साथ ही बता दें, ये किसान महापंचायत में 3 नए कृषि कानूनों और किसानों के मुद्दों पर चर्चा होगी और भारतीय किसान यूनियन का दावा है कि पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र और दक्षिण के राज्यों समेत पूरे देश से किसान इस महापंचायत में हिस्सा लेंगे। अफगानिस्तान से अमेरिकी सैनिक पूरी तरह से लौट चुके हैं। अब काबुल एयरपोर्ट समेत पूरी राजधानी पर तालिबान का कब्जा है। इस बीच तालिबान के उस झूठ का भी पर्दाफाश हो गया जिसमें वो महिलाओं की आजादी की बात कर रहा था। अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद से ही तालिबान ने अपना भयानक चेहरा उजागर करना शुरू कर दिया। तालिबान अब प्रेस कॉन्फ्रेंस में किए गए अपने सभी वादों को अब झुटलाता नजर आ रहा है। दरअसल तालिबान अब ब्रिटिश और अमेरिकन सेना की मदद करने वाले अफगानी नागरिकों को गद्दार बताकर उन्हें रात के वक्त धमकी भरे खत भेज रहा है। महिला छात्रों को अलग तालिबान का डर सता रहा है, वो घरों से बाहर निकलना छोड़ चुकी हैं। वहीं काबुल की अमेरिकी यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाली एक छात्रा को ये मैसेज मिला है कि अगर तुम अमेरिकी यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी और सरकार के लिए काम करती थी, थोड़ा इंतजार करो, हम तुमसे निपटेंगे। एक दूसरे मैसेज में कहा गया कि हम तुम्हारा रेप करेंगे और तुम्हें मार देंगे।
अफगानिस्तान की कुछ लड़कियां अपनी आप बीती किसी तरह भारत के जिम्मेदार लोगों तक पहुंचा रही हैं। उन्होंने अपनी पहचान छिपा रखी है। उनका कहना है कि हमें खिड़की से बाहर देखने में भी डर लगता है, वो हमें उठा कर ले जाएंगे। वो पढ़ी लिखी लड़कियों को निशाना बना रहे हैं, जबकि हजारों अफगानी लड़कियां देश से बाहर निकलना चाहती हैं। वो दूसरे देशों से शरण लेने के लिए मदद मांग रही हैं। लड़कियां डरी हैं और सहमी हुई हैं और घरों में छिपी हुई हैं। ऐसे में अब खबरें आ रही हैं कि तालिबानी लड़ाके अफगान की पढ़ी लिखी लड़कियों को धमकी भरे मैसेज भेज रहे हैं। सरकार के लिए काम करने वाले लोगों के घरों के बाहर सरेंडर करो या मरो लिखी हुई चिट्ठी चिपका रहे हैं। इन पत्रों के सहारे कहा जा रहा है कि अफगान के नागरिकों को तालिबान की कोर्ट में हाजिरी लगानी होगी। अगर वो ऐसा नहीं करते तो उन्हें मौत के घाट उतार दिया जाएगा। इसी बीच अफगानिस्तान की समीरा हमीदी ने अफगानी महिलाओं की हालत बताई है। समीरा हमीदी को अफगान महिलाओं को मौलिक मानवाधिकारों के नुकसान का डर है। उन्होंने 17 दिन बाद का अपडेट शेयर किया कि अफगानी महिलाएं तालिबान राज में किन स्थितियों से गुजर रही हैं और अधिकार के नाम पर उन्हें क्या मिला है। ऐसे में समीरा हमीदी के ट्वीट के अनुसार अफगानी महिलाएं राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक क्षेत्रों से गायब हो गई हैं। साथ ही तालिबान महिला नेतृत्व वाले गैर सरकारी संगठनों की तलाशी लेता है और उनसे पूछताछ करता है और उन्हें बंद करने का आदेश देता है। तो यानी कि इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि तालिबान ने जो वादे किए थे कि महिलाओं के प्रति वो क्रूरता नहीं दिखाएंगे, वो सब उनके वादे झूठ साबित हो रहे हैं। इसी के साथ साथ की बात में आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.